चलो बच्चा एक और नया सम यह सम में आप ध्यान से देखो क्या information है x plus 2y plus z is equal to 7 यह एक equation दूसरे में दिया है x plus 3z is equal to 11 और तीसरे में दिया हुआ है 2x minus 3y is equal to 1 बच्चा यह सम सॉल करना comparatively easy है इसमें तीनो जो equation है इस तीनो में तीनो variable नहीं दिये इसलिए easily सॉल हो जाएगा suppose तीनो variable दिये होते तो ऐसे हम में sum अलग से किया हुआ है यह ध्यान से देखो के तो हर एक equation में यह दो equation में तो दो ही variable है तो calculation part हमारा simple हो जाएगा हम क्या करेंगे कोई भी एक variable को substitute करके दूसरा दो equation हम value put करेंगे अब बच्चा बोलेगा के sir आप बोल रहे उसमें समझ में नहीं आ रहा तो देखो अब लिखना शुरू करता है तो ज्यादा समझ में इसको equation 1 इसको equation 2 और इसको equation 3 पहले यहां तक आपको clear कर देना है जैसे यह point complete होता है बच्चा अब हम बोल सकता है कि equation 1 में जो है उसको हम z के form में लिख सकता है तो ऐसे कुछ है हमारा first equation x plus 2y plus z is equal to 7 z is equal to आप बोलोगे sir यह सब दूसरी साइड जाएगा तो 7 plus x plus 2y आप बोलोगे sir plus होगा कि minus तो बच्चा ध्यान में रखना यहां पर minus होगा क्योंकि 7 जो है वो साइड x गया दूसरी साइड तो यहां पर x और 2y जाएगा तो दूसरी साइड पर 2y हो जाएगा जैसे यह point complete होता है बच्चा अब यह equation हम यहाँ z a की equation में है तो वो equation में हम value put करते है और आगे लिए जाते है तो यहां पर लिखते है put put यहां पर हम लिखेंगे put z is equal to 7 minus x minus 2y इन equation कौन सा है बच्चा तो इन equation 2 है इसमें value put करते हैं तो यहां पर हमारा जो है x plus 3z is equal to 11 जहां पर आप बोलोगे sir z की जगा आप क्या लिखोगे तो z की जगा हम पहले 3 का 3 और z की जगा हमने लिख दिया 7 minus x minus 2y is equal to 11 क्लियर है यह point जैसे यह complete होता है तो यहां पर हमने लिखा x multiply करेंगे 21 यहां पर करेंगे 3x यहां से करेंगे तो 6y is equal to 11 क्लियर अब देखोगे ना शांती से तो x और y ही बच्च है और दूसरे जो last equation है उसके अंदर भी x और y ही बच्च है तो इसको simplify करते हैं और proper कर देते हैं तो यहां पर 21 है वो दूसरी साइड ले जाते हैं तो पहले तो हमने लिखा x minus 2 मतलब 3x करोगे तो 2x आ जाएगा दूसरा हम बोलेंगे minus 6y as it is और यहां पर 11 minus 21 तो यहां पर बोलोगे 2x minus 6y is equal to minus 10 और इसको equation नाम दे देता है 4 और 4 equation और हम compare करेंगे कि इसको third वाले equation को तो यहां पर ज्यान से देखोगे बच्चा तो यह fourth वाला equation है यहां पर minus 2x है और यहां पर plus 2x है तो बस बच्चा हमारा तो काम हो गया तो हम आगे बढ़ सकते हैं यहां पर हम लिखेंगे add equation आप बोलोगे 3 and दूसरा कौन है 4 equation हम 3 and 4 को add करेंगे तो यहां पर add करना है तो simply आप लिखो कि यहां पर 2x minus 3y is equal to 1 यहां पर minus 2x minus 6y is equal to minus 10 तो यहां पर हमें जो point ध्यान में रखना है यह point खतम होते ही आप बोलोगे सरा आप value put करते है तो यहां पर आप देखो यहां पर 2x 2x cut हो जाएगा यह plus में है यह minus में ह 3 plus 6 तो आप बोलोगे minus 9y यह clear है और यह 1 है और यह क्या है minus 10 तो आप बोलोगे सर यह minus होगा 9 y is equal to 9 by 9 आप बोलोगे minus minus plus और answer आजाएगा 1 यहां तक आपको clear करना है जैसे y का answer आता है तो बच्चा बोलेगा सर चलो अब value put करते है उसमें तो put y is equal to 1 in equation यह ले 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 रते ह 3 equation 3 तो यहां पर आप बोलोगे सर 2x minus 3 y is equal to 1 तो यहां पर हमने लिखा 2x 3 की जगा 3 y की जगा हमने लिख दिया 1 is equal to 1 2x is equal to minus 3 is equal to 1 यहां पर लिखेंगे 2x is equal to 1 plus 3 ध्यान में रहेगा minus है तो दूसरी साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा plus हो जाएगा तो बच्चा बुलेगा सर देखो 2x is equal to 4 x is equal to 4 by 2 answer आजाएगा किपना 2 clear जैसे यह point complete होता है हमारा x आ गया दूसरा आप बोलोगे y आ गया तो अब first वाले equation यह आप बोल सकते हो कि second वाले equation में value put करके हम क्या ढूम लेंगे z ढूम लेंगे तो हम दूनके second वाले equation में तो यहाँ पर हम लिखेंगे put x is equal to 2 in equation 2 equation 2 में value put करेंगे तो क्या होगा तो हमारा है x plus 3z is equal to 11 यहाँ पर x की जगह आप बोलोगे sir लिखो 2 3 y is equal to 11 minus 2 3 y is equal to 9 y is equal to आप बोलोगे sir z से y की आ गये तो यहाँ पर वो ध्यान में रखना यह z है तो यहाँ पर बोलोगे sir z होगा z, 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 z is equal to 9 by 3 तो answer आ जाएगा 3 तो बच्चा हमारे पास क्या आ गया ध्यान से देखोगे तो y आ गया 1 आप बोलोगे z आ गया 3 and x आ गया 2 इसके साथ बच्चा हमारा यह point खतम यह ज़रा साथ भी difficult नहीं है बस थोड़ी practice करनी पड़ेगी तो proper notebook में लिख लो बच्चा मिलते हम next lecture में एक समके साथ